हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है jyoti kitchen में। आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ चटपटा मेथी पकौड़ा की रेसिपी। एक बार ज़रूर अपने फैमिली को इस तरीक़ा से मेथी पकौड़ा बना के खिलाइएगा फ्रेंड्स, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप इसको चटनी के साथ नहीं तो सॉस के साथ भी खा सकते हैं फ्रेंड। सो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेथी को ले ली हूँ, आप देख सकते हैं मेथी को क्लीन कर कर इन सबको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। मेथ आप ध्यान दीजिएगा, मेथी को पाँच छः पानी धोना है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट रहता है। और हम इसमें डालेंगे एक ओनियन डाली हूँ, हरी मिर्च डाली हूँ, नमक डाली हूँ, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ी सी डालेंगे इसमें हल्दी, जीरा पाउडर और हम लास्ट में डालेंगे गरम मसाला पाउडर। इन सबको डालने के बाद इसमें हम डालेंगे बेसन तीन चार चम्मच। अगर आपके पास बेसन नहीं है तो आप इसमें चावल का भी आटा यूज़ कर सकते हैं, उससे बहुत ज़्यादा कुरकुरा लगता है फ्रेंड। नहीं तो आप दोनों मिक्स करके आप इसको बना सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, अपने हाथ से इसको अच्छे से मिला लेंगे फ्रेंड। अब देख सकते हैं ये काफ़ी रेडी हो गया है। अब हम चलते हैं, तेल डाली हूँ, तेल काफ़ी गर्म हो गया है। आप ध्यान दीजिएगा, तेल काफ़ी गर्म होने के बाद ही इसमें पकौड़ा को आपको छानना है। इसको हम बारी बारी करके हम पकौड़ा को डाल देंगे फ्रेंड। एक साइड पकने के बाद इसको दूसरे साइड से आपको पलट देना है। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी टेस्टी दिख रहा है। इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं फ्रेंड। Thank you friend. अगर मेरी वीडियो पसंद है प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप अपने फ्रेंड को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you.